नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं मनोज जोशी आपके अपने YouTube channel hinduism research foundation jgrrtl official में आप सबका स्वागत करता हूं। और कैसे हैं दोस्तों, अपेक्षा करता हूं आप लोग स्वस्थ होंगे, आपके परिवार में सब कुशल मंगल हो। तो दोस्तों आज हम आपके सामने एक बहुत ही खास चीज लाए हैं, parad ki gotika। जो पारस की गोटी होती है, गले में धारण की जाती है, हाथ पे ब्रेसलेट में भी धारण कर सकते हैं, वो हम आपको दिखाएंगे और उसकी कुछ जानकारी देंगे। लेकिन उससे पहले आपसे विनती है कि आप हमारे और आपके अपने YouTube channel hinduism research foundation jgrrtl official को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ये जो घंटी दिख रहा है इस पर क्लिक कर दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिना विलंब प्राप्त हो। तो दोस्तों हमारे पास ये दो आकार में है, ये आप देख सकते हैं। एक ही गोल है और ये थोड़ी बड़ी साइज की है और लाल धागे में ये तैयार की है। ये थोड़ा चौरस टाइप का है, ये एकदम गोल नहीं है। ये देखिए, अब इसको parad gotika जो होती है इसको धारण करते हैं, क्यों करते हैं वो हम आपको बताएंगे। पारद जो होता है दोस्तों, ये बहुत ही पवित्र स्वरूप माना जाता है और शिव जी का ये अंश माना जाता है, शिव जी का स्वरूप माना जाता है। इसको अगर आप गले में धारण करते हैं, ब्रेसलेट में धारण करते हैं, तो इसको धारण करने से सभी प्रकार, प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाओं का नाश होता है, शिव कृपा प्राप्त होती है। और इसको धारण करने अथवा घर के बाहर लटकाने से अथवा वास्तु की जगह पे, धंधे व्यवसाय की जगह पे रखने से आपका बिजनेस व्यापार अच्छा चलता है, लक्ष्मी का वास होता है वहां। और शरीर में जितनी भी तकलीफें होती हैं उनको दूर करने में ये सक्षम होती है parad gotika। और तमाम ग्रह जो हैं उनके अगर नकारात्मक प्रभाव हैं, ग्रहों के कुछ दोष हैं, वो भी इसको धारण करने से दूर हो जाते हैं। किसी व्यक्ति के कार्य नहीं बन पा रहे हैं, आप मेहनत करते हैं, आप प्रयास करते हैं, फिर भी असफल हो जाते हैं, तो आप parad gotika धारण करें, आपके कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। आप जिस कार्य में हाथ डालोगे वो कार्य पूर्ण हो जाएगा। ये parad gotika का कमाल होता है, चमत्कार होता है। और इसे मंत्रोच्चार द्वारा सिद्ध करवा के और स्वयं शुद्ध जड़ी बूटियों के द्वारा ही हम इसको बंधवाते हैं। हम सीसा, जस्ता, कांसा वो उपयोग करके इसको बंधवाते नहीं हैं। वो चीज जो रहती है वो एकदम कारगर नहीं होती है। इसके अंदर पारद है और जड़ी बूटियों से इसको बांधा गया है, ये आप देख रहे हैं, और शुद्ध मंत्रोच्चार करके इसको तैयार किया गया।
इसके अंदर लोग बोलते हैं कि भाई जो जस्ता तांबा और शीशा से जो बांधा जाता है पारा, उस पर काले खाती है। हाँ, बिल्कुल आती है, लेकिन अब मैं आपको एक खुलासा और बताने जा रहा हूं। जो जड़ी बूटी से बांधते हैं उस पर भी हल्की आती है। अगर दो चार दिन दस दिन रहेगा तो इसको जब आप कपड़े साफ करोगे तो इस पर भी हल्का कालेपन आएगा। जड़ी बूटियां हैं तो जड़ी बूटियों में भी कुछ उसका असर रहेगा। तो कालिक जो शीशा जस्ता वाली जो गोटी पर आती है वो केमिकल की आती है, इस पर कभी कभार थोड़ी आती है, पर वो कालिक नहीं होती। वो बाहर का जो धूल मिट्टी होता है वो होता है, पर ये इसके ऊपर ही रखता है। अगर आप साफ करोगे उसके बाद ये उस पर नहीं दिखेगा। तो ये असली पारद गुटखा की पहचान है और इसके लाभ अनंत हैं। इसकी मैं चर्चा करने जाऊं तो वीडियो छोटी पड़ जाएगी। इसके लाभ अनंत हैं और इसको कोई भी धारण कर सकता है। इसमें कोई भी ज्योतिषीय परामर्श की जरूरत नहीं है और ये कभी नेगेटिव असर नहीं देता है। कोई भी व्यक्ति इसको धारण करता है, अगर शरीर में दुर्बलता है, शरीर में बीमारियां लगी रहती हैं, तो भी आप इसको धारण कर सकते हैं। आपको बीमारियों से मुक्ति मिलेगी। काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं तो भी आप इसको धारण कर सकते हैं, आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों, पारद गुटखा, सभी प्रकार के rudraksha, राशि रत्न और दुर्लभ सामग्रियां हमारे यहाँ प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हैं और हमारा संस्थान भारत सरकार द्वारा रजिस्टर्ड सर्टिफाइड संस्थान है और government of India registered certified हमारा रिसर्च सेंटर भी है, जो हम इन सब चीज़ों के ऊपर रिसर्च करते हैं और उसकी पावर, उसकी सच्चाई आपके सामने प्रस्तुत करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके पास भी कोई ऐसी चीज़ है जिसके बारे में आपको नहीं मालूम है या उसका गुणधर्म पता नहीं है, तो आप वो जानना चाहते हैं तो हम वो निःशुल्क बताते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारी पूरी डिटेल दी रहती है, फ़ोन नंबर, एड्रेस, व्हाट्सअप वगैरह। तो आप उस पर फोटो या वीडियो भेज के वो चीज़ की जानकारी, ऑथेंटिसिटी वो निःशुल्क हमसे प्राप्त कर सकते हैं, जान सकते हैं। हाँ, किसी भी चीज़ का आप हमसे रिसर्च करवाने के बाद सर्टिफिकेट प्राप्त करना चाहते हैं तो सर्टिफिकेट का जो चार्ज होता है वो हम आपसे पे करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो दोस्तों रिश्तेदार साथ शेयर करें और तब तक मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। ऐसा ही कुछ दुर्लभ और अनमोल लाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।